देश के प्रधान मंत्री ने लोकल फर वोकल का नारा क्या दिया इस दिपावली कई घरों के दिये रोशन होने लगे हैं जिसमें हमें दादा दादियों के जमाने से खिलोना मुहाया कराने वाले कुमहार भी है दरसल भारत और चीन के बीच बिगड़ते रिष्टों में चाइनेस प्रड़क्ट की बिक्री में आई गिरावट से कुमहारों की जीवन में रोशनी कर दिया है खास कर दिपावली के मद्दे नजर कुमहारों में काफी उमंग देखने को मिल रहा है ये नजरा है राची से करीबन दस किलो मीटर दूर बोड़या गाउ का मिट्टी से खिलोने और दिये बनाते हुए इस दिपावली ये काफी खुश है इस बार कुमहार मिट्टी की दिये हर्षवर्ट के मुकाबले जादा बना रहे हैं और उनकी बिक्री भी सुरू हो चुकी है यही वज़ा है इस बार बजारों में मिट्टी के दियों के साथ साथ मिट्टी के खिलोने भी सज गई है जहां लोग काफी उत्सा के साथ पहुँच कर खरीदारी में चुट गए हैं पिछले साल के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा हूंगी दिल लग रहा है और डिमांड तो ज़्यादा है वेकिन माल उतना बन नहीं पाया है लोग का कैसा रिस्पोंस मिल रहा है इस बार दिया को लेकर इस बार अच्छा रिस्पोंस मिल रहा है कि दिया चाहिए इस बार दिया जलाएंगे खास करके रामना विजन पुजा हुआ है उसके लिएके और ज्यादा आदमी दिया जलाने में उसी जाहिब कर रहेंगे गौर तलब है कि पुर में चाइनिज समानों के बजार में होने से कुमहारों की कारेगिरी काफी प्रभावित होती थी लेकिन इस बार कुमहारों में उम्मीद बनी है कि उनके बजार अच्छे होंगे चाइनिज का समान बंद कर देने से भारतिय मजदूर को बहुत फायदा होगा इसका वज़ा यह है कि चाइनिज समान आने से भारतिय मजदूर को बहुत सारा चीजों को शामना करना पड़ता है जैसे कि चाइनिज समान जितने भी आते हैं वो तो उधर से प्रोड़क्ट आते हैं तो उसका मनुफ यहां नहीं होता है जैसे कि छोटे-मोटे जितने भी जिसे कुमहारी को देखा जाए तो दिया बागरा बनाते हैं, उनसे क्या होता है, भारतिय मजदूर को कहीं ने फायदा होता है, इसलिए हम लोग का ये ही सोच है कि जितने चानिज समान है उच को अवाइट किया जाए, दूर किया जाए भा जो हम है हम लोग बीदिया यूज़ कने वाले है और जो रिसमें अच्छा वगा जो यूज है यूज पेसलों के समय में जहां बजारों की स्थिति दैनिये हैं ऐसे में कुमारों के पास बढ़ते काम ने कम से कम आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए खुशिया लेकर आई है अवंतिका रॉय के साथ राची से अमिज सिंग की रिपोर्ट